Welcome once again to a new lesson guys. My name is Kanchan and you're watching English Connection. Guys, Aaj ki ye video बहुत ही खास है, जैसा कि आप देख सकते हैं आज आप सीखने वाले हैं should have, could have और would have के बारे में। Should, could, would पर मैं पहले ही वीडियो बना चुकी हूँ, तो आज आप सीखेंगे जब हम इन्हें हैव के साथ यूज़ करते हैं तो क्या फ़र्क आता है और कब यूज़ करते हैं और क्या मतलब होता है। तो गाइज अगर आप वीडियो में एंड तक बने रहे तो बड़े ही इंपॉर्टेंट चीज़ें आप सीखेंगे, इसलिए वीडियो में एंड तक बने रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सबसे पहली चीज़ मैं बता दूं कि हम तब यूज़ करते हैं जब आप past की बात करते हैं, ठीक है। तो past की बात करने में भी एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है कि जब हम kalpanik past की बात करते हैं, यानी कि past में जो चीज़ हुई उसकी नहीं, जो नहीं हुई उसकी बात करते हैं। अभी सब कुछ कंफ्यूजिंग लग रहा होगा, लेकिन वीडियो में जैसे ही आगे बढ़ेंगे आपको कुछ भी कंफ्यूजिंग नहीं लगेगा। एक ही बार में आपको जो सबसे पहली चीज़ है वो बताती हूँ। Should have को सबसे पहले समझेंगे, should डू से कंपेयर कर लेते हैं। Should डू का मतलब होता है करना चाहिए। अगर मैं कहूँ यू शुड गो तो मैं बोलूँगी आपको जाना चाहिए। यू शुड डू दिस, आपको ये करना चाहिए। You should watch this video, आपको ये वीडियो देखनी चाहिए। लेकिन अगर मैं कहूँ should have, उसके बाद मैं लगा दूंगी यहाँ पे डन, तो should have के साथ डन क्यों आया, should के साथ डू क्यों आया? तो याद रखिएगा जब भी हम इन modal verbs को यूज करेंगे हैव के साथ तो हमेशा उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, ठीक है। तो अगर should have तो डन, could have तो भी डन यूज करेंगे, तो डू की थर्ड फॉर्म डन। तो इसका मतलब हो जाएगा करना चाहिए था, should डू करना चाहिए, should have डन करना चाहिए था, यानी कि किया नहीं। तो जो चीज़ हमने की नहीं लेकिन करनी चाहिए थी, उसकी जब बात करेंगे तो should have use करेंगे। एकदम सिंपल है। तो जो स्ट्रक्चर बना वो है should have plus V three, यानी कि वर्ब की थर्ड फॉर्म। सिचुएशन देती हूँ, कहीं पहुंचने में देर हो जाए तो, तो आप क्या करेंगे, तो आप ये कहते हैं ना कि मुझे और पहले निकलना चाहिए था, यानी आप और पहले निकले नहीं, अब आप कह रहे हैं मुझे और पहले निकलना चाहिए था, तो क्या होगा, I should have left, leave की थर्ड फॉर्म लेफ्ट अर्लियर। और अर्लियर हमने इसलिए यूज़ किया क्योंकि जिस समय निकले थे उससे पहले निकलना चाहिए था, तो कहीं ना कहीं कंपेयर कर रहे हैं, इसलिए हमने कंपैरेटिव डिग्री यूज़ की। समझ आ गया should have का मतलब। एक और एग्जाम्पल देखेंगे, तुम्हें उससे बात करनी चाहिए थी, मतलब की नहीं, करनी चाहिए थी, तो इसके लिए सिंपल सा sentence, you should have talked to him. तो should have के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करनी है और उन चीज़ों के लिए यूज करेंगे जो किया नहीं गया है बट करना चाहिए था। अब आपने समझ लिया should have, तो अब बात करेंगे शुड नॉट हैव की, जो कि कॉन्ट्रैक्शन में कहा जाएगा शुडंट हैव। शुडंट हैव यानी नहीं करना चाहिए था। अब कोई काम आपने कर दिया बट करना नहीं चाहिए था, जब ये कहना है तो शुडंट हैव यूज कर लेंगे। तो जो स्ट्रक्चर बनेगा वो हो जाएगा shouldn't have plus V three. अब देखिए सिचुएशन है, आपने किसी पर गुस्सा निकाल दिया और अब आप रिग्रेट कर रहे हैं। जब गुस्सा निकाल ही दिया अब रिग्रेट कर रहे हैं तो क्या बोलते हैं, मुझे उस पर नहीं चीखना चाहिए था। तो नेगेटिव हो गया, क्या बोलेंगे, I shouldn't have yelled at him.
Clear? Should have clear हो गया कि कब कब should have का यूज करना है, कब शुडंट हैव का करना है। अब आते हैं could have पे। तो could have को समझने के लिए कुड से पहले कंपेयर कर लेते हैं। कुड डू यानी कर सकता था, ठीक है। आप जब past की कोई एबिलिटी बताते हैं कि जब मैं छोटा था तो मैं नाच सकता था, गा सकता था, तब आप यूज़ करते हैं कुड का। लेकिन जब आप could have use करते हैं तब आप कहते हैं कर सकता था पर किया नहीं। तब आप किसी एक समय की बात कर रहे हैं कि ऐसा कर सकता था पर किया नहीं, यानी एबिलिटी थी करने की पर किया नहीं, या फिर पॉसिबिलिटी थी करने की पर किया नहीं। तो सिचुएशन ये है कि एबिलिटी या पॉसिबिलिटी थी पर किया नहीं, तब यूज करेंगे। तो जो स्ट्रक्चर बनेगा could have plus V three. आप दौड़ जीत सकते थे लेकिन आपने पूरी कोशिश नहीं की। तो इसकी इंग्लिश क्या बनेगी? You could have won the race, win की third form, but you didn't try hard enough. यानी एबिलिटी थी, आप जीत सकते थे, लेकिन आपने पूरी कोशिश ही नहीं की, इसलिए नहीं जीते। क्लियर हो गया कि could have का यूज कब करना है। तो अब कुडंट हैव को भी समझ लेते हैं। कुडंट हैव यानी कि could not have, तो उसके साथ जब डन यूज करेंगे तो यहाँ सिचुएशन थोड़ी सी अलग दिखेगी आपको। करना पॉसिबल ही नहीं था, वहाँ था कि पॉसिबल था किया नहीं, यहाँ पॉसिबल ही नहीं था, भले ही मैं चाहता था, तो मैं चाहता था लेकिन पॉसिबल ही नहीं था, तब यूज किया। तो स्ट्रक्चर बना couldn't have plus V three. आप जब और सेंटेंसेस अपने से बनाएंगे तब आप बहुत अच्छे से इसी चीज़ को समझ पाएंगे। हम पहले आ ही नहीं सकते थे, हम एक भयानक यातायात जाम में फंस गए थे। तो जब हम ट्रैफिक में फंस गए थे तो आ ही नहीं सकते थे, यानी कि पॉसिबिलिटी ही नहीं थी, पॉसिबल ही नहीं था वो एक्शन करना, क्योंकि मैं तो चाहता था पर पॉसिबल नहीं था। कैसे बनाएंगे? We couldn't have arrived any earlier. तो हमने कहा couldn't have arrived any earlier, we were stuck in a terrible traffic jam. तो जब ट्रैफिक जैम खुलता तब तो आते, इसलिए पॉसिबल ही नहीं था, तो कुडंट हैव। क्लियर हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, would have को समझेंगे लेकिन वुड से कंपेयर करेंगे। वुड डू यानी कि करता, वुड हम यूज़ करते हैं प्रेजेंट और फ्यूचर में जब हम कंडीशनल सेंटेंसेस की बात करते हैं, यानी कि अगर ऐसा हो जाए तो आप क्या करेंगे, अगर ऐसा होता तो मैं ये करता, ठीक है, तब हम वुड डू का यूज़ करते हैं। लेकिन जब हम would have डन का यूज़ करते हैं तो हम कहते हैं किया होता पर किया नहीं, यानी कि past की वो बात कर रहे हैं कि किया होता पर किया नहीं। अब देखिए would have plus V three structure है सेंटेंस में, आप अच्छे से समझ पाएंगे। मैं आपसे मिलने आया होता लेकिन मुझे देर हो रही थी। सिचुएशन ये है कि आप आए दिल्ली, दिल्ली में आपकी आंटी रहती हैं, बट आप आंटी से नहीं मिल पाए, आप किसी काम से आए थे, आप चले गए। आपकी आंटी आपसे बोलती हैं कि तुम मेरे पास मुझसे मिलने क्यों नहीं आए, तो आप जवाब देते हैं मैं आपसे मिलने आया होता That means कि मैं आपसे मिलना चाहता था और आया भी होता, लेकिन मुझे देर हो रही थी। तो कुछ रीज़न था जिस वजह से आप नहीं कर पाए, पर आपने किया होता, ये सेंस है। I would have come to meet you, I would have come to meet you but I was getting late. तो यहाँ आप ये कहना चाह रहे हैं I wanted to come to meet you but I was getting late. तो यहाँ आपने would have का यूज़ करके ये बताया कि मैं आया होता लेकिन देर हो रही थी इसलिए आ नहीं पाया। सिचुएशन समझ गए कि जब करना चाहते थे पर कर नहीं पाए तब आपने इसे यूज़ किया। इसके अलावा जैसे मैंने बताया कि ये कंडीशनल में यूज़ होता है, वैसे ही इसका सबसे ज़्यादा यूज़ would have का होता है कंडीशनल सेंटेंस में। वो आप देखेंगे कंडीशनल सेंटेंस में किस तरीके से। अगर आपने मेरी कंडीशनल सेंटेंसेस की वीडियो ना देखी हो तो ज़रूर से देख लें। कंडीशनल यानी कि थर्ड कंडीशनल में स्पेशली ये यूज़ होता है would have के साथ, और तब किया होता अगर ऐसा होता वाला सेंस होता है, यानी एक कंडीशन होती है कि अगर ऐसा होता तो मैंने ऐसा किया होता। तो देखिए इसका भी स्ट्रक्चर तो सेम ही है जो पहले था। अब इसमें सेंटेंस कुछ अगर से शुरू होगा। अगर हम पहले आ गए होते तो हमने ट्रेन पकड़ लिया होता, ठीक है। तो यहाँ पे सेंटेंस बना if we had arrived earlier we would have caught our train. तो यहाँ आप ध्यान देंगे जो कंडीशनल में, कंडीशनल सेंटेंस में कंडीशन होती है जो इफ के साथ बनता है वो बनता है पास्ट परफेक्ट में हैड और थर्ड फॉर्म के साथ, और उसके बाद जो रिजल्ट होता है वो हम कहते हैं would have और थर्ड फॉर्म के साथ। तो ये स्ट्रक्चर याद रखिएगा जब भी would have imaginary ऐसे सेंटेंसेस में यूज़ करें जहाँ की आप कंडीशनल सेंटेंसेस की तरह बात करें, तब आप इस तरीके से यूज़ करेंगे, ठीक है। अब एक नेगेटिव देख लेते हैं कंडीशनल सेंटेंसेस में ही वुडंट हैव डन के साथ, यानी न किया होता अगर ऐसा होता। तो देखिए wouldn't have plus V three ये स्ट्रक्चर बना, हम पहले आ गए होते तो हमारी ट्रेन ना छूटती, ठीक है। तो यहाँ पे सेंस वही है लेकिन इसे हमने अलग तरीके से बोला। If we had arrived earlier we wouldn't have missed our train. तो यहाँ पे देखा आपने कि हमने मिस का यूज़ किया, यानी कि यहाँ ट्रेन मिस होने की बात की और वहाँ ट्रेन पकड़ने की बात की थी, तो यहाँ ये नेगेटिव बन गया। क्लियर हो गया गाइज आपके लिए कि कब कब इन्हें यूज़ करते हैं। तो should have use करें जब कोई काम करना चाहिए था बोलना हो, could have use करें यानी कि कोई काम कर सकता था पर किया नहीं, और would have use करेंगे जब आपने कोई काम किया होता पर किया नहीं, ठीक है। तो सिचुएशंस आपने देख ली। एक मैं आपको बहुत ही अच्छी सी सिचुएशन देती हूँ जिसमें कि हम एक ही बार में तीनों तरीकों को यूज़ करके देखेंगे। Your brother failed the exam, ठीक है। सिचुएशन है कि आपके भाई, आपका भाई फेल हो गया एग्जाम में, अब वो आपके पास आता है तो आप क्या-क्या बोलते हैं, ठीक है। आप कहते हैं you should have studied harder, तुम्हें और अच्छे से पढ़ाई करनी चाहिए थी, ठीक है, क्योंकि फेल हो गया तो आपने ये बोला करनी चाहिए थी। फिर आप कहते हैं you could have studied harder but you didn't try, तुम और अच्छे से पढ़ाई कर सकते थे, यानी एबिलिटी भी थी, पॉसिबिलिटी भी थी, लेकिन तुमने कोशिश नहीं की, बट यू डिडंट ट्राई। फिर आप कहते हैं you would have passed the exam if you had studied harder. तो यहाँ आप एक कंडीशन रख रहे हैं कि तुम एग्ज़ाम पास कर चुके होते, तुमने एग्ज़ाम पास कर लिया होता अगर तुमने और अच्छे से पढ़ाई की होती तो। तो सिचुएशन एक ही है, आपने अलग-अलग तरीके से तीनों का यूज़ किया। इसी तरीके से मैं आपसे कहूँगी कि कोई एक सिचुएशन आप खुद से चूज़ कीजिए और उन पे इन तीनों का यूज़ करके कमेंट सेक्शन में ज़रूर से लिखिएगा, आपकी बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। अब मैं आपको सभी की पॉइंट्स देती हूँ, यानी कि क्या चीज़ें याद करने वाली हैं इस चीज़ को समझने के लिए कि इन्हें कब कब यूज़ करते हैं। सबसे पहली चीज़ कि हम इन्हें काल्पनिक भूतकाल के लिए यूज़ करते हैं इन तीनों को, यानी कि imaginary past, जो चीज़ें हुई नहीं थी बट ऐसा होना चाहिए था इस तरीके से। और इन सब के साथ यूज होता है पास्ट पार्टिसिपल, यानी कि वर्ब की थर्ड फॉर्म। अब देखिए, जब आप should have डन का यूज करते हैं तो सेंस होता है करना चाहिए था पर किया नहीं। could have डन का यूज करते हैं तो सेंस होता है कर सकते थे पर किया नहीं। would have डन का यूज करते हैं तो सेंस होता है किया होता पर किया नहीं। साथ ही साथ एक और सिचुएशन जो कि हम कंडीशनल सेंटेंसेस में यूज करते हैं कि किया होता अगर ऐसा होता। तो इसकी आप स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए Guys, ताकि जब भी आप कभी अटके इस चीज़ को देख लें। बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था, बहुत ही आसानी से आपने समझ लिया। अगर आपको ज़रा सा भी डाउट रह गया हो तो वीडियो को दोबारा देख लीजिएगा। आपसे रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, उसके बाद आने वाले बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आप आगे आने वाली वीडियोज़ मिस करें। और ये वीडियो पसंद आई हो, आपके लिए ज़रा से भी हेल्पफुल रही हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर से कीजिएगा। वो मैं आपसे बहुत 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 तहे दिल से रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आप शेयर ज़रूर से कीजिएगा। Thank you so much guys for watching this video. See you soon in the next one. Take care.